नमस्कार, dechu channel पर आपका स्वागत है। बात करते हैं राजस्थान के मौसम के बारे में। अगले 24 घंटों से लगाकर एक सप्ताह के दौरान कैसा रहेगा मौसम। आज है 10 सितंबर 2024, दोपहर के लगभग ढाई बजे का मौसमी आकलन है। इसी मौसमी आधार पर देखें आज 10 सितंबर के दौरान जयपुर संभाग, भरतपुर संभाग, अजमेर संभाग, कोटा संभाग और उदयपुर संभाग के जिलों पर कहीं कहीं मेघ गरजने के साथ मध्यम से लगाकर खंड तेज वर्षा होने की संभावना है। हालाँकि जोधपुर संभाग के जिलों पर भी अगले छत्तीस घंटों के दौरान लगभग जोधपुर शहर तक देखा जाए तो जोधपुर शहर से लगाकर पूर्व जोधपुर के पूर्वी इलाके हैं, पाली के कई इलाके हैं, सिरोही हैं, कुछ जालोर के पूर्वी इलाकों पर लगभग अगले छत्तीस घंटों के दौरान मेघ गरजने के साथ हल्की से लगाकर खंड तेज दर्जे की बारिश होने की संभावना है। कल 11 सितंबर के दौरान जयपुर संभाग, अजमेर संभाग के जिलों पर बारिश में बढ़ोतरी होने की संभावना है। हालाँकि आज नौ दस सितंबर के दौरान भी शुरू हैं, सीकर हैं, झुंझुनू हैं, जयपुर के आसपास के भागों पर भी कहीं कहीं मध्यम से लगाकर तेज खंड बारिश होने की संभावना है। लेकिन कल 11 सितंबर के दौरान चुरू, सीकर, झुंझुनू, जयपुर के इलाकों पर बारिश में बढ़ोतरी होगी, जो कि 11 और 12 सितंबर के दौरान जारी रहेगी। 13 सितंबर से फिर से मौसम धीरे धीरे शुष्क होगा। हालाँकि 15-16 सितंबर के आसपास में जयपुर संभाग के इलाकों पर फिर से बारिश में बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। और जैसलमेर फलोदी की बात करें तो यहाँ पर लगभग लगभग 80 परसेंट मौसम शुष्क रहेगा। आज 10 सितंबर के दौरान भी, 11 सितंबर के दौरान भी लगभग जैसलमेर और फलोदी के ज़्यादातर भागों में लगभग लगभग मौसम तीखी धूप के साथ बना रहेगा। मौसम बादलों की आवाजाही के बीच में शुष्क रहेगा, लेकिन दोपहर बाद में कहीं कहीं मेघ करने के साथ हल्की बारिश की गतिविधियाँ होने की संभावना है। आज 10 और 11 सितंबर के दौरान जैसलमेर और फलोदी के इलाकों पर, लेकिन 18 सितंबर से लगाकर 18, 19 और 20 सितंबर के दौरान कुछ जैसलमेर के इलाके हैं, कुछ फलोदी के इलाकों पर भी कहीं कहीं खंड बारिश होने की संभावना है। खासकर देखा जाए 20 से लगाकर 22 सितंबर के दौरान फलोदी और जैसलमेर के कई इलाकों पर हल्की से लगाकर मध्यम दर्जे की बारिश होने की संभावना है। बाड़मेर के ज़्यादातर क्षेत्रों में 10 सितंबर का लगभग लगभग मौसम है जो कि 80 परसेंट शुष्क रहेगा और 20 परसेंट जगहों पर जो कुछ गुजरात के सटे हुए भागों पर और कुछ जालोर और बाड़मेर के सटे हुए भागों पर कहीं कहीं मेघ करने के साथ खंड बारिश होने की संभावना है। आज 10 सितंबर के दौरान भी बाड़मेर के कुछ एक क्षेत्र पर मात्र कहीं कहीं हल्की बारिश की गतिविधियां होने की संभावना है। बाकी सभी क्षेत्रों पर लगभग लगभग मौसम शुष्क बने रहने की संभावना है।
जोधपुर के पश्चिमी इलाकों पर भी लगभग लगभग मौसम है जो कि 80 परसेंट शुष्क रहेगा। आज 10 सितंबर के दौरान 11 सितंबर के दौरान भी लगभग लगभग मौसम शुष्क रहेगा। लेकिन आगामी चार पाँच दिनों की बात करें तो जैसलमेर, फलोदी और जोधपुर के पश्चिमी इलाके हैं, बाड़मेर के उत्तर उत्तर पूर्वी इलाके हैं, पश्चिमी इलाके हैं, यहाँ पर लगभग लगभग मौसम है जो कि 80 परसेंट शुष्क ही बना रहेगा। लेकिन सितंबर के तीसरे सप्ताह में बाड़मेर, जैसलमेर, फलोदी, जोधपुर के कई भागों पर मध्यम तेज खंड वर्षा होने की संभावना है। और जोधपुर के उत्तर पूर्वी इलाके हैं जो कुछ भोपाल के, भोपालगढ़ के आसपास के क्षेत्र हैं, कुछ ओसिया के क्षेत्रों पर आज 10 सितंबर के दौरान भी कहीं कहीं खंड बारिश होने की संभावना है। और 12 सितंबर के दौरान भी जो भोपालगढ़ हैं, ओसिया के क्षेत्र हैं, आसोपा के आसपास के भाग हैं, बिलाड़ा हैं और लूणी के आसपास के भागों पर कहीं कहीं मेघ के साथ हल्की सी लगाकर मध्यम खंड तो कहीं कहीं खंड तेज दर्जे की बारिश भी होगी। बीकानेर संभाग की बात करें, बीकानेर संभाग के जिलों पर लगभग लगभग आज 10 सितंबर का मौसम 90 परसेंट शुष्क रहेगा और 10 परसेंट जगहों पर कुछ एक क्षेत्रों पर मात्र कहीं कहीं हल्की बारिश की गतिविधियां होगी। 10, 11, 12 सितंबर के दौरान लगभग बीकानेर संभाग के जिलों पर मौसम शुष्क बने रहने की संभावना है। हालांकि सितंबर के तीसरे सप्ताह में बीकानेर संभाग के इलाकों पर भी कहीं कहीं खंड बारिश होने की संभावना है। और दूसरे सप्ताह के आखिरी दिनों में देखा जाए तो जो कुछ गंगानगर के क्षेत्र हैं, हनुमानगढ़ के इलाकों पर कहीं कहीं मेघ के साथ हल्की से लगाकर मध्यम खंड वर्षा होने की संभावना है। 10, 11, 12 सितंबर के दौरान बारिश का जमाव पाली हैं, सिरोही के इलाके हैं, कोटा, बारा, बूंदी, चित्तौड़गढ़, राजसमंद, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, चित्तौड़गढ़ के आसपास के भाग हैं, भीलवाड़ा के क्षेत्र हैं, अजमेर हैं, नागौर के पूर्वी भाग हैं, उत्तरी भाग हैं, सवाईमाधोपुर हैं, करौली हैं, टोंक हैं, बूंदी के क्षेत्र हैं, जयपुर हैं, दौसा हैं, अलवर हैं, चूरू हैं, सीकर हैं, झुंझुनू हैं। इन जिलों पर कई इलाकों पर कई हल्की कई मध्यम तेज खंड दर्जे की बारिश होने की संभावना है। तो आप इसी channel पर पहली बार पधारें, channel को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।